اے سکینلولس لائف۔ ये बायोग्राफी एक पुरानी बुक्स की दुकान से चंद सौ रुपयों में ख़रीदी थी। मुझे इल्म न था इसे पढ़ते हुए मुझे झुरझुरी आएगी। याद करने की कोशिश की कि कब आखिरी दफ़ा कोई किताब, नावल या कहानी पढ़ी थी जिसे पढ़ते हुए बदन में सनसनी और आपको बार बार झुरझुरी महसूस हो। फौरी तौर पर किसी किताब का नाम ना आया। फिल्में तो दर्जनों होंगी जिन्हें देखते हुए सनसनी या झुरझुरी महसूस हो। माजी करीब में शायद the Godfather, the Red, forty rules of love, winner stands alone जैसे नावल थे जिन्हें पढ़ते हुए सनसनी महसूस हुई थी। मुझे भी आपकी तरह बायोग्राफी पढ़ने का शौक है। इस शौक में ये किताब खरीदी थी। ये किताब बड़ी रिसर्च के बाद लिखी गई है। एक खूबसूरत अंग्रेज़ लड़की की दास्तान है जो इंग्लैंड की अशराफिया और अमीर घराने में पैदा हुई थी। इसके वालिदैन तवक्को कर रहे थे कि बेटा पैदा होगा, लेकिन बेटी पैदा हुई तो उन्हें ज़्यादा खुशी ना हुई। लेकिन जब लड़की की खूबसूरती को देखा तो वो बेटा भूल गए। इतनी खूबसूरत और प्यारी लड़की शायद ही पूरे इंग्लैंड में हो। अभी वो सत्रह साल की उम्र में स्कूल से फारिग ही हुई थी कि इसकी शादी बरतानिया के एक सियासतदान से हो गई जो हवस का मारा था, जो इस लड़की से दोगुनी उम्र का था। जैन की खूबसूरती के चर्चे हर तरफ थे। काबीना का वजीर बनने के चक्कर में मसरूफ़ वो सियासतदान अपनी नौजवान बीवी को तवज्जो ना दे सका तो उसने जल्द अपना दिल कहीं और लगा लिया। अभी उसकी उम्र इक्कीस बरस नहीं हुई थी कि इसका ऑस्ट्रिया के शहजादे के साथ रोमांस चल पड़ा। वो इस शहजादे साथ भाग गई जिस पर उन्नीसवीं सदी की सबसे स्कैंडल ज़दा तलाक का केस चला, जिसने पूरे यूरोप में धूम मचा दी। वो केस इतना मशहूर था कि द टाइम्स के कारी इस वक्त हैरान रह गए जब इस अखबार ने फ्रंट पेज पर पूरा अदालती फैसला छाप दिया। इस रिपोर्ट में शहजादे और जैन के दरमियान जिनसी ताल्लुकात की सब तफसीलात भी छाप दी गईं। पूरा बरतानिया शशदर रह गया जब इक्कीस साला जैन ने अदालत में ऑस्ट्रियन शहजादे साथ अपने बेपनाह जिनसी ताल्लुकात का एतराफ़ किया। शहजादे की मोहब्बत में वो इतनी गर्क थी कि वो यूरोप चली गई थी। जैन की कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई। अगले बीस बरसों में जैन ने कई लो अफेयर्स चलाए जिसमें यूरोपियन आर्स्टोक्रेसी के लोगों से लेकर जर्मन नवाब और यूनानी जागीरदार के अलावा बावीरा का बादशाह भी शामिल था। एक अल्बानियन जनरल से भी रोमांस चला। इस दौरान उसने दो और शादियां भी की और यूरोप की शाही दरबारों से तुर्की तक के सफ़र किए। आखिर बहुत सारे स्कैंडल्स और तलाकों और धोखों बाद इसने शाम का सफ़र करने का इरादा किया। इस वक्त तक उसकी उम्र पचास साल हो चुकी थी और इसे लगता था बस अब उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो रही थी। इसे इल्म न था कि इसकी ज़िंदगी के अगले तीस बरस तो सबसे ज़्यादा हैरान कुन और सनसनीखेज़ होने वाले थे। एक अरब नौजवान जिसे इसके साथ इस भेजा गया था कि वो इसे शाम तक ले जाए, इसे इस पचास साला जैन साथ इश्क हो गया। वो ज़्यादा से ज़्यादा उसके बेटे की उम्र जितना हो सकता था, अरबी कल्चर, ज़बान और पहले से शादीशुदा था। उसने जैन से कहा, मुझसे शादी कर लो। पहले तो उसे शक गुजरा, उसने नज़रअंदाज किया, लेकिन फिर जैन को भी इससे शदीद मोहब्बत हो गई। इसे सब ने रोकने की कोशिश की लेकिन वो ना मानी। वो नौजवान शेख मजीद अलमिज़राब इसकी ज़िंदगी की मोहब्बत बना और दोनों में वो रोमांस और एडवेंचर हुआ जिसका उसने ख्वाब तक ना देखा था। जैन की पचास साल की ज़िंदगी की कहानी एक तरफ, लेकिन इसके अरब नौजवान साथ अगले तीस साल की कहानी आपको किसी और दुनिया में ले जाती है। कुछ इंसान अपने साथ साथ जन्मों की मोहब्बत, प्यार, रोमांस लेकर पैदा होते हैं, लेकिन वो सब कुछ एक ही जन्म में हासिल करना चाहते हैं। जैन ने भी सात जन्मों की मोहब्बत, रोमांस, शादियां और फ्लर्ट एक ही ज़िंदगी में मुकम्मल किए। तसव्वुर करें तकरीबन दो सौ साल।
पहले बरतानिया के कंजर्वेटिव मुआशरे में एक इक्कीस साल लड़की अदालत सामने अपने ऑस्ट्रियन शहजादे साथ रोमांस और जिनसी ताल्लुकात की छोटी छोटी जुजियात भी बता रही है। वो किसी से खौफजदा नहीं। ये एक जैन की कहानी नहीं, बल्कि सात जन्मों की कहानी है। कुछ इंसानी रूहें सात जन्मों का रोमांस, मोहब्बत, एडवेंचर का कोटा एक ही जन्म में ये सोच कर खर्च कर डालती हैं कि पता नहीं अगला जन्म नसीब हो आना हो, दोबारा जिंदगी मिले आ ना मिले। खूबसूरत जैन वही बेचैन इंसानी रूह थी जो इस दुनिया में सिर्फ रोमांस और मोहब्बत की तलाश।